कैपिटल मार्केट रेगुलेटर सेबी की तरफ से मिरर ट्रेडिंग के मामले को सेटल किए जाने के बाद पूरी दलाल स्ट्रीट पर यह चर्चा है कि मिरर ट्रेडिंग को कानूनी मान्यता मिल सकती है। सेबी ने हाल ही में एक ब्रोकिंग कंपनी के साथ मामले को सेटल किया है। मिरर ट्रेडिंग को कानूनी मान्यता मिले ना मिले, इससे पहले ये जानना जरूरी है कि मिरर ट्रेडिंग है क्या। इसमें एक तकनीक होती है, तकनीक के जरिए किसी दूसरे व्यक्ति की ट्रेडिंग रणनीति को आप पूरे पैटर्न को कॉपी कर लेते हैं और जैसे जैसे उसको प्रॉफिट लॉस होता है वैसे वैसे आपको लॉस होता है। सर, क्या व्यवस्था है और क्यों, क्या इसको कानूनी मान्यता कानूनी मान्यता मिलेगी?
ये मामला मुंबई की एक कंपनी है इक्विटास इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंसी, उसके उसके मनी मैनेजर का था और ये उन्होंने ये आरोप था कि उन्होंने एक एक ब्रोकर के का जो ट्रेडिंग पैटर्न था उसे अडॉप्ट करके अपने यहाँ ट्रेडिंग की थी और इसी ये और ये मिरर ट्रेडिंग का मामला है। मिरर ट्रेडिंग का मतलब है कि एक तरीके के दो लोग एक जैसे ही रणनीति के साथ सौदे करते हैं। दिक्कत यह है कि इस इसे सेटलमेंट करने की बात का मतलब है कि सेबी इसे एक तरीके से परोक्ष रूप से सही मान रही है या इसे व्यवहारिक ठहरा रही है। बाजार में मिरर ट्रेडिंग को लेकर इनसाइडर ट्रेडिंग, सर्कुलर ट्रेडिंग के लिए तो नियम है, पर भारत में मिरर ट्रेडिंग को रोकने के कोई नियम नहीं है। यानी दो लोग एक दूसरे से, से बिल्कुल मिलते जुलते एक जैसे सौदे कर सकते हैं, अपनी रणनीति एक दूसरे से शेयर कर सकते हैं। यहाँ रेगुलेटर की दुविधा शुभ में दिखती है कि भारत में बहुत सारे म्यूचुअल फंड एक जैसे एक ही तरीके से सौदे करते हैं, बहुत सारे म्यूचुअल फंड एक जैसे जैसे पोर्टफोलियोज भी बनाते हैं, लोग भी एक दूसरे से सीख कर अपने पोर्टफोलियो बनाते हैं। तो मिरर ट्रेडिंग या मिरर ट्रेडिंग जैसी चीज़ तो कहीं ना कहीं चल रही है। बाजार के लिए को इस बात की उम्मीद थी कि शायद सेबी इस मामले में दखल देगी और मिरर ट्रेडिंग को लेकर भी नियम बनाएगी, लेकिन फिलहाल ऐसा महसूस नहीं होता कि ऐसा होगा। और यही इसका ग्रे एरिया है, यही इसका इसकी उलझन है कि इसे रोका कैसे जाएगा, क्योंकि स्टॉक मार्केट इंडिसेस जो बड़े पैरामीटर्स हैं वो सबके लिए एक जैसे हैं और सब लोग एक जैसी रणनीति से काम कर सकते हैं।